नमस्कार साथियों मैं आपका दोस लेखक बिजनेस कोच टॉक्टर उज्वल पाट साथियों बातचीत से किसी का मन कैसे जीता जा सकता है भले वो ओफिस हो, वो घर हो, वो समाज हो, वो बिजनेस हो कहीं भी कैसे कुछ लाइनों को बोल कर आप लोगों के दिलों में गहरे उतर सकते हैं अपने लिया उसरों के नए दरवाजे खोल सकते हैं मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वो करांतिकारी लाइने जिनका उपयोग आप आज से, अभी से, इस छणत से शुरू कर सकते हैं I followed your advice, मैंने आपकी सला मानी और इसने गजब का काम किया कई बार ऐसा होता है, हम कई मुद्दों पर कई लोगों से सला लेते हैं मैंने आपकी सला मानी और गजब का काम हो गया, देखिए हर व्यक्ति को अपनी सला का मोल मिलना अच्छा लगता है उस दिन के बाद वो आदमी आपका मुरीद हो जाएगा हर व्यक्ति चाहे वो कैसा भी दिखे, उसके भीतर से इक्चा होती कि कोई मुझे अच्छा बोले और जैसे से आपकी एज बढ़ती न, आपके कानों में बहुत ज़्यादा इच होने लगती है कोई आपको यंग बोले, यंग बोले, यंग बोले तो ये दो लाइनों को यहां चिपका लिजिए, मान लिजी यही हिंदी में कहना हो आज कुछ खास बात है, या आप बहुत यंग लग रहे हो, कुछ कर रहे हो आप सोचिए, ये दो लाइन से उसका दिन बन जाएगा और उस दिन के बाद वो जब भी आपके बारे में सोचेगा, अच्छा सोचेगा अपनी जबान को कैची की तरह सरजरी करने के लिए यूज मत करिए तभी अपनी जबान को स्टिच करने के लिए यूज कर लीजे आपके सोचने का नजरिया मेरे को बहुत अच्छा लगता है आपके दुनिया को देखने का नजरिया मुझे बहुत अच्छा लगता है हर किशी को तारीफ चीए और कई लोगों का वाकई सोचने का नजरिया बहुत अच्छा होता है कितना भी स्ट्रेस होता है वो लोडनी लेते, कहीं भी वो मुस्कराते रहते हैं अच्छे से मिलेंगे, थोड़ा बहुत सब की मदद करतेंगे जादा किसी के बारे में उल्टा नहीं बोलेंगे अरे उनकी प्रेस करो बाई आप याद रखिए जिसकी आप तारीफ करेंगे वो आपका हो गया और यदि वो तारीफ सही और जनूइन है तो उसके बाद वो व्यक्ति बार बार उस काम को रिपीट करेंगे I love your energy अब मेरे को यार आपकी उर्जा जवर्दस लगती है कहां जो लाते हो इतनी energy ये एक डायलाग अच्छे अच्छे बीमार को जिंदा कर सकती है कोई व्यक्ति जो थका मरा हुआ चल रहा उसमें भी energy आ जाएगी वो आपको दिखाने के लिए अगली बार जैसी आपके सामने पड़ेगा एकदम high energy में रहेगा और जो लोग already out of the में महनत करते हैं जो लोग already घंटों को गिनते नहीं हर वक्त डटे रहते हैं उनके लिए आप टॉनिक की तरह काम करेंगे तो कोशिश कीजिए अपने staff को कभी अपने family members को कभी अपने यारों दोस्तों को और उनको मत छोड़ो वो पापी जो रात दिन आपके साथ रहते हैं उनको भी कभी कभी तारिफ कर दो कभी अपने चीवन साथी को बोल दो तुम ठकती नहीं हो पूरा दिन कहां से लाती हूँ इतनी एनर्जी मेरे अंदर तुमारे इतनी एनर्जी आया ना पता नहीं क्या कर दो यदि आपने एक बार बोला समझो 10-15 दिन तो पहले तो बहुत बड़ी हैं खाना मिलने वाला है उसके बाद आपकी कई छोटी-मोटी गलतियों को इग्नोर भी कर दिया जाएगा तो साथियों अपनी बातचीत में इस एक लाइन को और स्टीच कर लीजे साथियों अभी तक की लाइने सुनके आपको लग रहा होगा इसको तो मैं बड़ी आसानी सी यूज़ कर सकता हूँ और अल्रेडी आपके अकाउंड में खूब सारी प्रेज और पॉपलेरिटी आगई है कुछ प्रेज और पॉपलेरिटी आप और पा सकते हैं यदि आप इस वीडियो को बहुत सारे लोगों से शेयर करें और उनके जीने और सोचने का तरीका बदले यदि आपको ये वीडियो किसी के माध्यम से मिला है तो तुरण तो ज्वल पाटनी यूट्यूब चैनल जोईन कर लो बेल आइकन नहीं दबाया तो प्लीज दबा दो नहीं तो बहुत सारे इंपोर्टेंट वीडियो मिस हो जाएंगे ये एक मात्र चैनल इंडिया का जो लाइफ, बिजनेस, पर्सनल, प्रोफेशनल सारी किसन की एक्सिलेंस की केर करता है आपका जीवन कहीं न कहीं हमारी भी जिम्मेदारी है इतना अच्छा होने के लिए शुक्रियार कैसे इतना अच्छा रहे पाते होर वक्त मजाक नहीं कर रहा हूँ, ये दुनिया तुम्हारे जैसे कुछ लोगों के कारणी रहने लायक है गदगद इनसान, वो व्यक्ति उस दिन रात को आपको याद करता है, दिन में आपको याद करता है जहां जाता है उसको याद करता है, जहां भी कोई तकलिफ में होता है उसकी वो मदद फिर से करता है, क्योंकि वो आपको याद करता है जब आपने कहा था ये दुनिया आपके जैसे लोगों के काड़ अच्छी है क्या जा रहा है बोले है कोई GST लगा हुआ है क्या कोई और टेक सेशन है क्या IT एपलाई हो रहा है क्या अरे भाई बढ़ियां बोलो क्योंकि दुनिया को आप ने तो प्रापर्टी दे सकते हो ना いて सकते हो नःड rhymesरी क्यों हरवक्त एक अच्छी लाइन without एणि कॉस्ट अब दे सकते हो और ऐसेभी आपके मुझसे कुछ न कुछ बोल वचन होता ही रहता है और अकसर वह नेगेटिव होता है डिस्ट्रेंग होता है dat मिस्ट्रेशिं कोता है उसकी जगा फुल आफ लाइन, फुल आफ एनरजी, फुल आफ प्रेज, एड्मिरेशन, ऐसी लाइन ही यूज़ करो. The last time we spoke, you told me about that, you remember? आपको याद है, last time मिरसे अपने बात में क्या कहा था? Sir, हर आदमी चाहता है, उसकी बोली भी बात याद रखी जाए. तो कई लोग जब किसी से मिलने जाते हैं, तो वहाँ जान बुझकर पुरानी बात हैं निकालते हैं, ठाकि आपको लगे सामने वाला व्यक्ति महत पुड़े, देखो आपको किस के साथ बैठने सा अच्छा लगेगा, एक वो जो अपना ही गाना गाता जाए, और एक वो जो आपकी सुने, आपके में इंट्रेस्ट ले, और नेक्स टाइम फिर से पुछे, वो पिछली बार क्या हुआ आप जाने वाले थे, कैसी रही वो ट्रिप, क्या हुआ आपका वो मामला निपढ़ गया कि नहीं निपढ़ गया, सामने वाले वो लगता है यार, और किसी को केर करने वाला आदमी चाहिए, और असली मज़ा तो तब, जब सामने वाला बोलके भूल गया हो, और आपने उसको याद दिला दिया, उसको लगए गया, क्या आदमी यार मान गया है, और इतना सुनते साथ उसकी अपनी नजरों में खुद की वेल्यू बढ़ जाती है, और उसकी अपनी नजरों में आपकी वेल्यू बढ़ जाती है, और इससे आप अपने नियर एंड डियर को भी इंपॉर्टेंट फिल करा सकते हैं, इससे आप अपने कलीक्स को भी इंपॉर्टेंट फिल करा सकते हैं, कई बार आप अपनी टीम में जुनियर्स को, जब आप कहेंगे ना किसी को जुनियर्स को उठाके, जो hierarchy में आपसे नीचे है आप उससे कहेंगे तुम्हारी क्या रहा है इस बारे में वो उस दिन को याद रखेगा जिस दिन आपने उनसे उनकी राय पुछी तो दुनिया में लोगों से ये कहते रहिए और उनकी राय लेते रहिए और उनकी मेमोरीज में जमे रहिए बने रहिए और अंतिम लाइन I really admire this about you कोई भी चीज हो सकता है उसके ड्रेसिंग को आप एड्मायर करते हो हो सकता है उसके बोलने के स्टाइल को आप एड्मायर करते हो हो सकता है वो जो बुक्स पढ़ता है और सरो के कितने दो आर खोल सकते हैं आप जानते नहीं चलिए एक situation imagine किजिए आप किसी एक व्यक्ति से मिले उसने आपसे कुछ भी खास बात नहीं की situation one उसने आपसे आपके बारे में negative बात की situation two और उसने आपसे आपके बारे में तारीफ की आपकी value बड़ाई आपको importance दिया आपकी किसी चीज को admire कि आपके बारे में कोई पिछली बात याद रखी आप किस इस्थिते में उस व्यक्ति के प्रती जादा connected feel करेंगे आप किस इस्थिते में उस व्यक्ति को याद रखेंगे कौन से situation अगली बार आप उसको positive response देंगे कौन से situation ऐसी होगी जिसकी व्यक्ति को कभी आपसे यादी काम पड़ गया ता आप उस काम को करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ situation 3 होगी तो साथियों हर दिन अनेक बार situation 3 लाईए कोई GST नहीं है कोई टेक्स नहीं है हर दिन अनेक बार situation 3 लाईए और देखिए कैसे office में value बढ़ती है देखिए कैसे समाज में value बढ़ती है आपको समझ ही नहीं आएंगा आपके पास चल के opportunities आएंगी आप सुचेंगे मैं इतना popular कैसे हो रहा हूँ महज कुछ लाईनों को उपयोग आपको एक positive, popular, powerful और wanted colleague, family member और society का member बना सकता है आज अभी इस थन से उपयोग किजिए एक बत और ये अपनी सर्जरी को जड़ा कंट्रोल में रखिए क्योंकि आधे से ज़्यादा रिष्टों को यही खराब करें एक बत और यदि आपके घर में, near में, dear में कोई बहुत negative आदमी हो जिसकी कड़वाट से आप परिशान हो उसको ये वीडियो पक्का भेज़ देना उसको subconsciously message में मिल जाएगा कि आप क्या कहना चाहते हैं और हाँ, कौन सी team line आप आज से अपनाने जा रहे हैं उसको यहाँ पर comment box में जरूर डालें और यदि मौका मिले, तो पास साथ दिन बाद एक बार आके एक comment आओ डालें कि उन लाइनों को अपनाने से आपके जीवन में क्या revolution आए शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक्यू